स्टूडेंट, आइए इस वीडियो में इस क्वेश्चन को सोल्व करते हैं। इसके प्रीवियस वीडियो में हमने इसके पहले क्वेश्चन को सोल्व किया है। क्वेश्चन है given that HCF of 306 and 657 is a 9, means ये टू नंबर का एचसीएफ 9 दिया हुआ है, तो एलसीएम निकालिए ये 306 एंड 657 का। ठीक है, तो इसमें आपको एक फार्मूला लगाना है। तो कौन सा फार्मूला लगाएंगे आपको पता है, we know, we know LCM into HCF, LCM into HCF is equal to product of two number. क्या? प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर। ठीक है, बस ये फार्मूला लगाना है। चलिए, तो इस फार्मूला पर रखेंगे तो क्या होगा, एलसीएम आपका दिया हुआ, देखिए यहाँ पे एससी, यहाँ पे एलसीएम निकालना है, ठीक है, और एचसीएफ दिया हुआ है, तो एलसीएम आपको रह-, रहने दीजिए, LCM is equal to, sorry, LCM into HCF. देखिए एचसीएफ यहाँ लिखा हुआ है, कभी-कभी आपको अलग-अलग करके भी लिख सकता है, लेकिन ये एचसीएफ जो है, ये टू नंबर का एचसीएफ कितना दिया हुआ, 9 दिया हुआ, तो यहाँ पर क्या पुट करेंगे, 9 equal to product of two number. Two number क्या है, यही टू नंबर 306 एंड 657 है, तो 306 इंटू 657, ठीक है, इंटू कर दिया। चलिए, तो आपका एलसीएम इज इक्वल टू कैसे निकला, ये 9 है इंटू में, तो उधर जाएगा तो क्या डिवाइड हो जाएगा, तो 306 इंटू 576 बाई 9 कर दिया। ठीक है, देखिए ये आपका शायद एक कट सकता है, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सिक्स, अरे ट्वेंटी सेवन और थर्टी फोर टाइम, ठीक है, थर्टी फोर टाइम में करेंगे। अब इसको इंटू कर देंगे तो कितना आ जाएगा, तो ये आपका आ जाएगा 22338, कितना आ जाएगा 22338, ये आपका आंसर हो गया। ठीक है, तो इस तरह ये क्वेश्चन बन गया। देखिए कभी-कभी क्वेश्चन में आपको हो सकता है कि ये एलसीएम और एचसीएफ दिया हो और एक नंबर दिया हो, एक और नंबर निकालना हो, तो बस इस फार्मूला पे आप रख लेना है और आसानी से आपका क्वेश्चन बन जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है चेक वेदर 6 पे power n can end with the digit 0 for any natural number n. ठीक है, क्वेश्चन कह रहा है कि 6 पे पावर एन का फॉर्म में जो नंबर दिया हुआ है, तो इसका unit digit means unit digit वह क्या होना चाहिए, 0 होना चाहिए। For any natural number means इस नेचुरल नंबर को कोई भी वैल्यू रखेंगे, जैसे सपोज that कि अगर 6 के बाद 6 पे पावर 1 मीन्स एन का वैल्यू 1 रखा तो देखिए यूनिट डिजिट 6 आ रहा है। 6 पे पावर 2 रखेंगे तो क्या 6 36 ये आपका 6 आ रहा है। और 6 पे पावर एन क्या हो रहा है, 6 पे पावर 3 रखेंगे तो 216 आ रहा है। तो आप देख रहे हैं कि नेचुरल एन का वैल्यू कुछ भी रख रहे हैं तो 0 से एंड नहीं हो रहा है। ठीक है, ये तो एग्जाम्पल के थ्रू हो गया, बट आपको इसको कैसे करना है, इसको सॉल्यूशन जब आपको दिया हुआ है गिवन नंबर में आपका क्या है गिवन है सिक्स पे पावर एन, ठीक है। तो सिक्स पे पावर एन जो, जो भी नंबर दिया उसको फैक्टर कर देंगे, प्राइम फैक्टर। तो इसको आप ऐसे लिख सकते हैं टू इंटू थ्री, क्या लिख सकते हैं, टू इंटू थ्री पे पावर एन, ठीक है। तो ये हो गया, डैट इज आप ऐसे भी लिख सकते हैं टू पे पावर एन इंटू थ्री पे पावर एन, ठीक है। तो यहाँ पे एक कंडीशन है, it is a clear that, it is clear that given number क्या है, given number, given number has only two and three factors but not five, ठीक है। आपको ये समझना है कि अगर ये जो नंबर दिया हो उसका फैक्टर अगर टू और फाइव अगर आता हो तो यह इंड जीरो से होगा, और टू और फाइव के अलावा अगर टू आता हो और फाइव नहीं आता हो तो वो आपका जीरो से इंड्स नहीं होगा, ठीक है। तो यहाँ लिख दें it is clear that given number has only two and three factors but not factor, या ऐसे बोल सकते हैं और given number, given number is a not form of two, given number, given number is not है फैक्टर लिख दिया, factor, factor of two and five, hence it not ends with, ends with zero. क्या हो जाएगा, जीरो, मीन्स यह जीरो से एंड नहीं होगा, ठीक है। बात समझ में आ रही है। मीन्स आपको कुछ नहीं कर, जो भी नंबर दिया रहेगा उसको क्या करना, देखना है कि उस नंबर का फैक्टर करेंगे तो टू और फाइव होना चाहिए। टू फाइव अगर है तो एंड होगा जीरो से, टू फाइव अगर नहीं है तो आपका जीरो से एंड नहीं होगा। आइदर टू भी होगा तो पर भी नहीं होगा, या फाइव भी होगा तो नहीं होगा, लेकिन दोनों होना चाहिए, टू और फाइव होना चाहिए। टू और फाइव के अलावा अगर कुछ भी नंबर होता है तो, तो पर भी एंड जीरो से हो जाएगा, ठीक है। जैसे कोई क्वेश्चन आपको कहे कि फिफ्टीन पे पावर एन, बताइए इसका एंड जीरो से होगा तो ये फिफ्टीन का नहीं, थ्री और फाइव का फैक्टर है तो इसमें टू नहीं है तो ये भी एंड जीरो से नहीं होगा, ठीक है। तो ये समझ गए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन है explain why seven into eleven into thirteen plus thirteen and seven into six into five into four into three into two into one plus five are composite number, ठीक है। ये दो क्वेश्चन इसमें दिया हुआ है, तो आपको क्या करना है, चेक करना है कि यह कंपोजिट नंबर है कि नहीं। तो कंपोजिट नंबर उसे क्या कहते हैं, कंपोजिट उसे नंबर कहते हैं जो क्या होता है, दो या दो से ज़्यादा फैक्टर हो। क्या बोलते हैं कंपोजिट नंबर किसके कहते हैं, जिसका टू मोर देन, क्या बोलेंगे, more than, more than two factors, जिसका दो से ज़्यादा फैक्टर्स होता है वो क्या कहलाता है, कंपोजिट नंबर। और प्राइम नंबर आप लोग जानवे करते हैं, प्राइम नंबर का क्या होता है, ओनली टू फैक्टर्स होता है, वन और इटसेल्फ, वन और इटसेल्फ, ठीक है। जैसे मान लीजिए फोर, फोर क्या है, कंपोजिट नंबर है, क्योंकि इसका फैक्टर कौन कौन है, वन भी है, टू भी है और फोर भी है, तो ये कंपोजिट नंबर है। बट थ्री क्या हो गया, थ्री वन और थ्री, ये वन से डिविजिबल है और थ्री से, तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, प्राइम बोलते हैं, ठीक है। तो ये बेसिक था आपका, ये समझ गए आप। तो आइए क्वेश्चन को लिखते हैं, क्या है दिया हुआ है गिवन में, गिवन में seven into eleven into thirteen plus thirteen दिया हुआ, ठीक है। इसको दो तरीके से कर सकते हैं, या तो ये तीनों को इंटू कर, देखिए इंटू करना, सेवन इलेवन और थर्टीन को इंटू कर रहा है और इसको थर्टीन जोड़ने का रहा है, या तो देखिए दोनों में थर्टीन थर्टीन कॉमन, तो हम इसको थर्टीन कॉमन भी कर सकते हैं। तो पहला में क्या सेवन इंटू इलेवन बचा, सेवन इंटू इलेवन बचा और प्लस इसमें क्या बचा, वन बच गया, ठीक है। तो थर्टीन इंटू देखिए यहाँ करेंगे तो सेवन और इलेवन में करेंगे तो सेवेंटी सेवन और प्लस वन करेंगे तो सेवेंटी सेवन प्लस वन, ठीक है, डैट इज क्या हो गया थर्टीन इंटू सेवेंटी एट। अब क्या करेंगे, थर्टीन इंटू सेवेंटी वन का फैक्टर करेंगे, थर्टीन इंटू एट टू टाइम में कटेगा और इसका फैक्टर का सेवेंटी एट का फैक्टर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका थर्टी नाइन, और थर्टी नाइन का फैक्टर क्या होता है तेरह, ठीक है, थर्टीन हो गया। तो इसके देख रहे हैं कि यह प्राइम फैक्टर में क्या होता है, it is clear that it has more than two factor, ठीक, ठीक है। क्या देख रहे हैं, it is clear that, it is a clear, clear that it has more than two factor, ठीक है, टू फैक्टर्स, टू फैक्टर से ज़्यादा है, मीन्स ये जो नंबर आपको जो दिया हुआ था टू से भी डिविजिबल है, थर्टीन से भी है, थ्री से भी है और वन से भी है, ठीक है। तो ये, ये श्योरली है कि यह क्या होता है, कंपोजिट नंबर होगा। तो it is clear that it has more than two factor, hence क्या हो जाएगा, हेंस इट इज क्या हो गया, it is a composite number, ठीक है, एक कंपोजिट नंबर हो गया, समझ गए। सेकंड वही है, सेकंड में भी वही है, seven into six into five into four into three into two into one plus क्या है, फाइव है। इसमें भी आपको फाइव कॉमन कर सकते हैं, तो क्या हो गया, फाइव कॉमन करेंगे तो seven into six into four into three into two plus one हो गया। इसको भी करेंगे तो क्या हो जाएगा, फाइव इंटू, ये देखिए इंटू करेंगे तो कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा आपका, ये सारे को मल्टीप्लाई कर देंगे तो हो जाएगा वन थाउजेंड एट प्लस वन हो जाएगा, डैट इज आपका कितना हो जाएगा फाइव इंटू कितना हो गया आपका फाइव इंटू वन थाउजेंड नाइन ये हो गया। इसको फैक्टर करेंगे तो कितना हो जाएगा, तो ये नंबर आपका वन थाउजेंड नाइन और फाइव एक ऐसा ही रह जाएगा, ये फैक्टर नहीं हो रहा है किसी नंबर का। तो यहाँ तो पर भी आप देख सकते हैं कि इसका क्या हो रहा है, फैक्टर्स कितने हो रहे हैं, मोर देन टू हो रहे हैं, ठीक है। मीन्स लिखेंगे it has factors more than more than two, two से ज़्यादा फैक्टर से कौन कौन फैक्टर हो रहा है, एक वन हो रहा है और एक फाइव हो रहा है, एक वन थाउजेंड नाइन हो रहा है, ठीक है। तो it is a factors more than two, hence ये बोल देंगे it, it is also, it is also क्या बोलेंगे, also composite number, composite number हो जाएगा, ठीक है। तो ये क्वेश्चन समझ गए होंगे, ठीक है। इसी तरह हमारे चैनल पे सारे सॉल्यूशन मिलेंगे, प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करना चैनल को ज़रूर करेंगे। थैंक यू। नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे।